सभी मित्रों को नमस्कार। मित्रों स्वागत है आपका ये करंट जीके वाली क्लास उसमें, और वे करंट साथियों जिसके लिए आप लोग निश्चित तौर से आप लोगों की डिमांड थी, और वैसी डिमांड सभी पुस्तकों का निचोड़ हमें एक क्लास में मिल जाए और प्रतिदिन हमें थोड़ा थोड़ा करके साथियों, थोड़ा थोड़ा करके इस करंट में आगे बढ़ना है। और निश्चित तौर से ये करंट की क्लासेस साथियों आप लोगों के क्रीम क्लासें होंगी, सवाल वे ही यहाँ सम्मिलित किए गए हैं जहां से आपके सवाल बनेंगे साथियों। तो आप सभी का स्वागत है इस क्लास में। रोज प्रतिदिन आपको क्लास मिलेगी 10 से 15 मिनट की साथियों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी के निशान दबा देना, और ये PDF आप लोगों को जुड़ती जाएंगी और टेलीग्राम पे डलती जाएंगी, जुड़ती जाएंगी और टेलीग्राम पे डलती जाएंगी साथियों। घाघर में सागर सिद्ध होंगी। पूरा 10-12 साल का अनुभव हमारे पास रहा है, हमने भी तैयारी की है साथियों, नौकरी लगे तो निश्चित तौर से पूरा अनुभव पूरा आप लोगों के साथियों यहाँ झोंकने का मैं प्रयास करूंगा, ताकि विद्यार्थियों के हित में काम हो सके, विद्यार्थियों के टूटे हुए हौसले साथियों कहीं ना कहीं जुड़ पाए, जिनके हैं हौसले वे बरकरार रहे, ध्यान रखें इस चीज का। तो यहाँ हम लोग बात करें, ये देखिए कि आपके सितंबर 2022, सितंबर 2022 के साथियों हम लोगों ने यहाँ करंट लिया है आप लोगों के, जो आपके आर ओ ई ओ जो भी वैकेंसी है, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड, तो फर्स्ट ग्रेड तो हो गया है, सेकंड ग्रेड है, थर्ड ग्रेड है आप लोगों के, सीईटी है, वनपाल है, वन रक्षक, सब में काम आएगा। देखिए बात करते हैं हम लोग पहला पॉइंट, सितंबर 2022 में शिल्प एवं माटी कला बोर्ड, बहुत अच्छा क्वेश्चन है साथियों। इसके जो अध्यक्ष मनोनीत किए गए वे डूंगर राम गेदर साहब किए गए। कौन गए? डूंगर राम गेदर का। और डूंगर, डूंगर, अरे साहब डूंगरों में तो क्या है, मिट्टी और पर्वतीय पहाड़ी मिलते हैं, डूंगरों से मिट्टी भी रहती है, हालांकि मिट्टी तो कम रहती है लेकिन रहती है मिट्टी भी, है ना। तो ध्यान रखें आप लोग, शिल्प और माटी, शिल्प और माटी। शिल्प हम किससे बनाते हैं साथियों? कला, कला पत्थर से, और पत्थर कहाँ मिलते हैं? डूंगरों में। तो डूंगर राम गेदर साहब हो गए, ध्यान रखें आप लोग, साथ साथ याद करेंगे। यूनाइटेड किंगडम के मैनचेस्टर में संपन्न हुआ था अभी वन यंग वर्ल्ड समिट साथियों, इसमें एक राजस्थानी ने भाग लिया था। किसने? राजस्थानी ने भाग लिया था साथियों, ध्यान रखिए आप लोग, राजस्थानी ने भाग लिया था। और उनका नाम क्या है साथियों? राजस्थान का वाकई उन्होंने गौरव किया था, राजस्थान का नाम रोशन किया था, ध्यान रखिए इस चीज को। तो उनका नाम है तस्मीन मेजबीन, उदयपुर से है। कहां से है? तस्मीन मेज। अब मेजमान तो थे साथियों, मेजमान शब्द समझ गए आप लोग, तो वे ध्यान रखें आप लोग, तसनीम और मेजबीन ये कहाँ के हैं? उदयपुर के। तो इन्होंने ध्यान रखना इस चीज का, इन्होंने भाग लिया था। वन यंग वर्ल्ड समिट का आयोजन हुआ था साथियों यूनाइटेड किंगडम के मैनचेस्टर में, वहां इन्होंने राजस्थान की ओर से भाग लिया था, ध्यान रखें आप लोग। किस जिले के चांद बावड़ी पर आभानेरी फेस्टिवल 2022, ये बहुत बार पूछता है, चाहे करंट के रूप में मान लो, चाहे इसे आप लोग वैसे मान लो। आभानेरी बावड़ी कहाँ है? आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ है? दौसा में। बहुत बार पूछा गया है, अभी भी आपसे पूछ सकता है। तो किस जिले के चांद बावड़ी पर आभानेरी फेस्टिवल 2022 का आयोजन हुआ? तो हम लोग कहेंगे साथियों दौसा में। आगे बात करते हैं, प्रदेश के उद्योगों के निर्यात संबंधी विषयों की मॉनिटरिंग व उनसे संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए किसका गठन किया गया है? यानी कि जो उद्योगों के निर्यात संबंधी विषय हैं साथियों, उनकी मॉनिटरिंग की जाए और उनमें आने वाली संबंधित जो परेशानी है उनको दूर किया जाए। इसलिए साथियों एक काउंसिल का गठन किया गया और उस काउंसिल में एक्सपर्ट लोग होंगे, तो हम कहेंगे राजस्थान एक्सपर्ट प्रमोशन काउंसिल। क्या कहा मैंने? राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल साथियों। और एक्सपोर्ट प्रमोशन जो काउंसिल है इसके जो अध्यक्ष बनेंगे साथियों वे रहेंगे कि आप लोगों के जो हम लोग बात करें तो आपके राजस्थान एक्सपोर्ट जो आप लोगों के प्रमोशन काउंसिल है उसके अध्यक्ष है साथियों राजसी का राजसी को चेयरमैन है और उनका नाम है राजीव अरोड़ा साहब। कौन है? राजीव अरोड़ा साहब, जो कि राजसीको के क्या है? चेयरमैन। तो बात क्लियर हुई कि शिल्प एवं माटी बोर्ड का साथियों जो अध्यक्ष मनोनीत किया है डूंगरराम गेदर साहब को किया है। ठीक है, यूनाइटेड किंगडम के मैनचेस्टर में साथियों जो वन यंग वर्ल्ड समिट का आयोजन हुआ उसमें राजस्थान का मान गौरव बढ़ाया, वे तस्नीम मेजबीन है साथियों उदयपुर के। ध्यान रखिए आप लोग। किस जिले की चांद बावड़ी पर आप लोगों को आभानेरी फेस्टिवल 2022 का आयोजन हुआ, तो आप लोग कहेंगे साथियों दौसा। ठीक है, प्रदेशों के जो उद्योग हैं उनमें निर्यात संबंधी जो विषय हैं उनकी मॉनिटरिंग की जाए साथियों, उनसे आने वाली संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए एक काउंसिल का गठन किया गया और काउंसिल गठन होने के बाद एक्सपर्ट हो जाएगा राजस्थान, प्रमोशन हो जाएगा राजस्थान का। इसे नाम देखिए, राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल। क्या नाम है साथियों? Export राजस्थान प्रमोशन काउंसिल। एक बार फिर बोलिए, Rajasthan export promotion council. Rajasthan export क्या होगा इससे सर? एक्सपर्ट होंगे, क्या होगा? प्रमोशन किसका? राजस्थान का। ये ध्यान रखें आप लोग। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई जिन साथियों ने नहीं किया है। अब बात करते हैं हम लोग राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल के पहले अध्यक्ष राजसीको के जो चेयरमैन है साथियों राजीव अरोड़ा, राजीव अरोड़ा, राजीव अरोड़ा। तो ध्यान रखें आप लोग, ये क्या होंगे? इनके अध्यक्ष होंगे पहले। सितंबर साथियों 2022 में उनतीसवें मथुरादास माथुर क्रिकेट पुरस्कार दिए गए हैं और ये तीन श्रेणियों में दिए गए, सीनियर श्रेणी, जूनियर श्रेणी और सब जूनियर श्रेणी। कितनी श्रेणी है? तीन साथियों। कितनी है हमारे पास में? तीन श्रेणी है। तीन श्रेणी में कौन कौन सी है? एक है हमारे पास में जूनियर, सीनियर, एक हमारे पास में जूनियर और एक हमारे पास में सब जूनियर वर्ग। तो तीन वर्ग हो गए हमारे पास में। अब तीनों की हम लोग बात करें तो देखिए यहां पे उनतीसवें मथुरादास माथुर क्रिकेट पुरस्कार सीनियर अनिकेत चौधरी और जूनियर अनिरुद्ध और सब जूनियर में रोहन राजभर। अरे सब जूनियर क्या रहे गुरुजी, रहने दो, रहने दो, बात छोड़ो। सब जूनियर में हमें क्या करना है? सब जूनियर रहने दो गुरुजी, रोहन ये राजभर छोड़ो इनको, हमें जो सब जूनियर में क्या लेना है? सीनियर और जूनियर, एक में अनिकेत है साथियों, एक में अनिरुद्ध सिंह है, ध्यान रखें आप लोग। दूसरी बात, बहरीन में आयोजित 21वीं एशियन अंडर 20 पुरुष वॉलीबॉल का साथियों चैंपियन आयोजन हुआ वहां पे। यहाँ पे जो चैंपियनशिप है इसमें भारत को रजत पदक मिला साथियों, और रजत रजत पदक मिला। और इस ये वॉलीबॉल टीम है, इसके जो कप्तान है उन कप्तान का नाम क्या है? दुष्यंत जाखड़ है। भाई वॉलीबॉल खेलेंगे तो शरीर हमारा जकड़ जाएगा, तो दुष्यंत जाखड़ साहब है, ध्यान रखें आप लोग। और इस चैंपियनशिप में साथियों राजस्थान से तीन खिलाड़ियों ने भाग लिया, वे आपको पता होना चाहिए। दुष्यंत जाखड़ है, आपके संदीप ए, संदीप है और अजीत शेखो हैं, समझ गए आप लोग। दूसरी बात साथियों बात करें हम लोग कि ये दुष्यंत जाखड़ को है एशिया के सर्वश्रेष्ठ आपके ब्लॉकर का पुरस्कार भी इन्हें दिया गया है। तो दोबारा फिर दोहराए हम लोग कि मथुरादास माथुर जो क्रिकेट पुरस्कार है उनतीसवें साथियों, उसमें सीनियर वर्ग को पुरस्कार मिला है, अनिकेत चौधरी को मिला है। जूनियर वर्ग में मिला है साथियों अनिरुद्ध सिंह को मिला है, सब जूनियर वर्ग में मिला है रोहन राजभर को मिला है साथियों। बहरीन में जो आयोजित हुआ आप लोगों के इक्कीसवें एशियन अंडर साथियों ट्वेंटी बीस पुरुष वॉलीबॉल चैंपियनशिप में भारत को रजत पदक मिला। और दूसरा जाखड़ है जो इसके टीम के कप्तान थे, ये राजस्थान से थे और राजस्थान से तीन खिलाड़ी थे, दुष्यंत जाखड़ था, आपके संदीप थे, अजीत शेखो थे, ये ध्यान रखें आप लोगों को। और दुष्यंत जाखड़ को एशिया का सर्वश्रेष्ठ ब्लॉकर का पुरस्कार भी दिया गया है, ये भी ध्यान रखें आप लोग। ये देखिए राज्य का आगे देखिए साथियों, बढ़िया मजा आएगा आप लोगों को। बहुत छटनी करके ये प्रश्न बनाए जाते हैं ताकि आराम से हम लोग अच्छा स्कोर कर सके साथियों, और पक्का करेंगे अच्छा स्कोर। राज्य का वह पैरा एथलेटिक्स जिसने Morocco world para athletics grand prix में रजत पदक जीता साथियों, देवेंद्र झाझड़िया। कौन था? देवेंद्र झाझड़िया, ये बहुत चर्चा में रहे। मनरेगा में मेट मजदूरी साथियों पहले दो सौ पैंतीस रुपये हुआ करती थी, उसे बढ़ाकर दो सौ चालीस कर दिया। अच्छा क्वेश्चन है कि अब मेट की न्यूनतम मजदूरी प्रतिदिन है साथियों वे कितना है? दो सौ चालीस रुपया। डीबीटी, ठीक है, डीबीटी कि आप लोगों के डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, तो डीबीटी में मामले में राजस्थान का साथियों देश में दूसरा सॉरी चौथा स्थान है। क्या है? चौथा स्थान की, ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग। सितंबर 2022 में वर्ष 2020-21 का औस्त शिल्प रत्न पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया? एक तो बाबूलाल मारोटिया साहब है, एक रामस्वरूप शर्मा है। अच्छा क्वेश्चन है साथियों कि सितंबर 2022 में जो औस्त शिल्प रत्न पुरस्कार है, क्या कहा मैंने, औस्त शिल्प रत्न पुरस्कार है, वे किन्हें प्रदान किया? दो व्यक्ति है साथियों, एक कौन है? बाबूलाल मारोटिया साहब है और दूसरा रामस्वरूप आप लोगों के शर्मा साहब है, ठीक है। सितंबर 2022 में आयोजित दसवें राजस्थान फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे प्रदान किया गया? संजय मिश्रा को प्रदान किया गया। और संजय मिश्रा कौन है? मिश्रा कौन है? अभिनेता। दोबारा दोहराएं एक बार हम लोग, राज्य के वे पैरा एथलेटिक्स जिसने Morocco world para athletics ग्राम फ्री में रजत पदक जीता साथियों देवेंद्र झाझड़िया है। महात्मा गांधी नरेगा में मेट को 235 मिलते थे प्रतिवर्ष साथियों, यहां बढ़ा के कितना कर दिया, 240 कर दिया, ये भी ध्यान रखें आप लोग। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी में मामले में राजस्थान का चौथा स्थान है। और जो हमें 2020-21 का जो हस्तशिल्प रत्न पुरस्कार दिया गया साथियों, बाबूलाल मारोटिया साहब को दिया गया और रामस्वरूप शर्मा साहब को दिया गया, ये ध्यान रखें आप लोग। दसवें साथियों राजस्थान फिल्म फेस्टिवल का जो आयोजन हुआ उसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट जो अवार्ड दिया गया संजय मिश्रा को दिया गया, और ये क्या है, अभिनेता। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना भाई, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। ये देखिए पढ़िए आप लोग राजस्थान की पुस्तक राजस्थान का भूगोल साथियों सितंबर 2022 तक अपडेट, बहुत शानदार है। शाम को सेम इसी बुक की एक PDF चलती है टेली यूट्यूब पर हम पढ़ते हैं इस बुक के साथियों, पूरा व्याख्या करते हैं। आठ बजे उस क्लास को भी लगाया करो आप लोग, और बुक आप मंगवा लेना जिनके पास नहीं है वे यहाँ से ऑनलाइन आप मंगवा सकते हो, Raithanbook.com पर ऑर्डर कर सकते हो, या आप लोग साथियों ये नंबर चल रहे हैं स्क्रीन में चौरानवे छह सौ अट्ठासी चालीस दो सौ पे आप ऑर्डर कर सकते हो। ये राजस्थान का इतिहास हिंदी ग्रंथ अकादमी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पर आधारित है पूरी पुस्तक मित्रों, और ये पुस्तक का टाइम होता है यूट्यूब पर रात्रि 9 से 10 बजे। इसकी जो PDF है पुस्तक के रूप में वहां पॉइंट टू पॉइंट चलती है साथियों, हर चीज को क्लियर करते चलेंगे। कोई विद्यार्थी ये नहीं कह सकता गुरुजी हम गरीबी के अभाव में नहीं पढ़ पाए या हमें समय नहीं मिला साथियों। ये देखिए कला एवं संस्कृति, ये तीन पुस्तकों का वे संगम है जो मेरे द्वारा लेखन किया गया है। राजस्थान जीके में आपको टॉप स्कोर करवा सकते हैं साथियों, और जरूर हमारे साथ जुड़े 8 से 9, 9 से 10, और जुड़ने के बाद में आप ये साथियों बुक खरीद सकते हो। राजस्थान के आप लोगों के मोबाइल ऐप में ये पुस्तकों को PDF है, मात्र एक रुपये चार्ज देके साथियों वहां पढ़ सकते हो, मात्र एक रुपये में उपलब्ध है आपको PDF। कोई पढ़ने वाला माई का लाल चाहिए, बहाना बनाने वाले सौ मिलेंगे साथियों बाप के लाल, लेकिन माई के लाल बहुत कम मिलेंगे, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। आगे बात करें, सितंबर 2022 में दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये 2020 का किसे दिया गया है? अभिनेत्री आशा पारेख को। मित्रों ये राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का जो वितरण हुआ था 30 सितंबर को हुआ था, 30 सितंबर 2022 को। हमारे राष्ट्रपति जी हैं माननीय राष्ट्रपति, तो माननीय, और भी उनका नाम है साथियों द्रौपदी मुर्मू ने यह सम्मान प्राप्त किया। इसे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया? तो अभिनेत्री आशा पारेख को प्रदान किया, ध्यान रखें आप लोग। इसमें श्रेष्ठ फीचर फिल्म पुरस्कार दिया गया, तमिल फिल्म है साथियों सूराराई और आपकी पोटरू, इसे दिया गया था। संपूर्ण मनोरंजन के लिए श्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का पुरस्कार हिंदी फिल्म साथियों तानाजी दी अनसंग वॉरियर को दिया गया, ये भी ध्यान रखें आप लोग। और सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार, क्या कहा मैंने, ये फिल्म है, करेक्शन कर लेना, बाल फिल्म का पुरस्कार ये मराठी फिल्म है साथियों सुम्मी, इसे दिया गया था।
मराठी फिल्म सुम्मी को साथियों ये पुरस्कार दिया गया है। तो सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार ध्यान रखें आप लोग। सितंबर 2022 में किस सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल ने नए सीडीएस विपिन रावत साहब का सुनोगा आप लोगों ने नाम, वे पद नए CDS chief of defence staff का पदभार ग्रहण किया है। लेफ्टिनेंट जनरल है रिटायर अनिल चौहान साहब। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, अच्छा प्रश्न बनता है कि हाल ही में सेवानिवृत्त लेफ्टिनेंट जनरल ने नए सीडीएस साथियों chief of staff defence staff का पदभार ग्रहण किया है। आप कहेंगे साथियों लेफ्टिनेंट जनरल है, रिटायर साहब है और Anil Chauhan, very important question साथियों, अनिल चौहान बहुत बढ़िया क्वेश्चन और उससे भी खतरनाक क्वेश्चन साथियों। सितंबर 2022 में किसे भारत का नया अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया? आप कहेंगे साथियों आर वेंकट रमणी, वेंकट रमणी साथियों। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हमारे नए सीडीएस हैं अनिल चौहान साहब हैं और अटॉर्नी जनरल बनाए गए नवीन आर के वेंकट रमणी है साथियों। अच्छा पर्सन है, शानदार पर्सन है, ध्यान रखा इस चीज को, दोनों को रट के जाना है आप लोगों को एग्जाम हॉल में, ठीक है। आगे बात करते हैं मित्रों, आगे हम लोग बात करें तो आपके सितंबर का चल रहा है करंट, ये करंट सितंबर के महीने का है अधिकांश साथियों, ठीक है। आपकी मांग थी गुरुजी महीना वाइज हमें कवर करवा दे, तो आपको चिंता मत कीजिए, मैंने मोर्चा संभाल लिया है करंट में, बस आपका लाड प्यार मिलना चाहिए। क्लास को आप लोग शेयर करते रहिए साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करके मुझे हौसला देना है ताकि मैं हौसला बराबर मेरा बना रहे और मैं अच्छा काम करता रहूं इस फील्ड में साथियों। सितंबर 2022 में मोहम्मद बिन सलमान एक शाही फरमान से साथियों किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? सऊदी अरब का। अच्छा प्रश्न है, ये भी करंट से रिलेटेड है साथियों। माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा सितंबर 2022 में नशा मुक्त राजस्थान के लिए गठित नारकोटिक्स टास्क फोर्स का अध्यक्ष किसे बनाया गया? अच्छा प्रश्न है साथियों, नारकोटिक्स टास्क फोर्स का जो अध्यक्ष बनाया गया वे अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह गृह विभाग के साथियों अतिरिक्त मुख्य सचिव है, उनकी अध्यक्षता में इसका गठन किया गया है। उद्देश्य है साथियों ये नशा पता है, इससे हम दूर रहें, इससे छुटकारा मिले राजस्थान को। बढ़िया कदम है कि आप लोगों के नशा मुक्ति राजस्थान के लिए गठित नारकोटिक्स टास्क फोर्स का अध्यक्ष के लिए नियुक्त किया गया है, तो हम कहेंगे अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह को नियुक्त किया गया है। बढ़िया प्रश्न है साथियों। आगे देखिए, किस देश के द्वारा बीकानेर में सौर ऊर्जा का 140 मेगावाट का प्लांट लगाने के लिए 280 करोड़ रुपए का निवास निवेश किया गया नॉर्वे में? ठीक है, आप लोग हाइब्रिड कहां जैसलमेर में, ये कहां किया गया है? आप लोग कहेंगे साथियों नॉर्वे में। अच्छा प्रश्न बनता है आप लोगों के। आगे बात करते हैं, रिको द्वारा राज्य के किस स्थान पर पेट्रो जोन विकसित किया गया है? पेट्रो जोन विकसित किया गया है, आप कहेंगे साथियों पंचपदरा बाड़मेर में। बढ़िया प्रश्न है कि रिको द्वारा राज्य के किस स्थान पर पेट्रो जोन विकसित किया जाएगा? आप कहेंगे पंचपदरा बाड़मेर। ठीक है, आगे बात करते हैं, कि प्रदेश में इलेक्ट्रिक वाहनों के संचालन के बढ़ोतरी के उद्देश्य से ई व्हीकल पॉलिसी साथियों लागू किया राज्य सरकार ने, और वे कब किए? 1 सितंबर 2022 को। बढ़िया प्रश्न है कि ई व्हीकल पॉलिसी कब से लागू की गई है? आप कहेंगे 1 सितंबर 2022 से। दोबारा फिर दोहरा ले कि मोहम्मद बिन सलमान को साथियों सऊदी अरब का प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। माननीय अशोक गहलोत साहब द्वारा अभी आप लोगों के नारकोटिक्स टास्क फोर्स के साथियों गठन किया गया, उसका अध्यक्ष बनाया गया अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह विभाग के। ध्यान रखें आप लोग कि आपके नॉर्वे है साथियों, उस देश के द्वारा बीकानेर में सौर ऊर्जा का 140 मेगावाट का प्लांट लगाने के लिए दो सौ अस्सी करोड़ रुपए का साथियों यहाँ पे निवेश किया गया। ध्यान रखें आप लोग। रीको द्वारा राज्य के किस स्थान पर पेट्रो जोन विकसित किया जाएगा? पंचपदरा बाड़मेर में किया जाएगा, ठीक है। और प्रदेश में इलेक्ट्रिक वाहन है साथियों, इनके संचालन को बढ़ावा देने के लिए ई व्हीकल पॉलिसी लागू की है, और वे कब की है? 1 सितंबर 2022 को। ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए मित्रों। आगे बात करते हैं हम लोग, ये देखिए कि इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, जिस प्रकार से महात्मा गांधी नरेगा योजना है साथियों, ठीक उसी प्रकार से शहरी क्षेत्रों में अगर बात करें तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है। यहां से आपका सवाल बनता ही बनता है, सवाल यहां से पक्का आएगा, इसलिए ढंग से समझ लेना। दो तीन बातें समझाऊंगा मित्रों। सबसे पहले इसके शुभारंभ की बात आती है तो शुभारंभ की बात करें हम लोग 9 सितंबर 2022 को, यानी इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत हुई। वे शुरुआत कब हुई मित्रों? तो आप लोग बताएंगे गुरुजी 9 सितंबर 2022 को हुई। कब हुई? 9 सितंबर 2022 को हुई। इसका शुभारंभ कहां किया गया? घाट की घूणी में स्थित साथियों खानिया की बावड़ी है, उसका जीर्णोद्धार करवा के इसकी क्या की गई? शुरुआत की गई। तो very important question question Mahatma NREGA के तर्ज पर साथियों राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना का शुभारंभ 9 सितंबर 2022 को। इसका प्रारंभ कहां से किया? घाट की घूणी में खानिया की बावड़ी नामक स्थान साथियों, उसका जीर्णोद्धार करवा किया। इस योजना का क्रियान्वयन कौन कर रहा है? स्थानीय निकाय यानी स्वायत्त शासन विभाग द्वारा इसका क्रियान्वयन किया जा रहा है। बढ़िया प्रश्न बनता है, ये ध्यान रखा, कहीं आप ग्रामीण विकास मंत्रालय करके बैठ जाओ, गलत हो जाएगा। इस योजना को महा नरेगा योजना के तहत शहरों में तरह लागू किया गया है, शहरों में, ध्यान रखना शहरों में। और इस योजना में ही 100 दिन का रोजगार होगा, जन आधार कार्ड होगा भारत, ठीक है, जन आधार कार्ड भारत परिवार होगा, और आयु सीमा 18 से 60 वर्ष के लोग यहाँ काम कर सकते हैं साथियों। तो बढ़िया पर्सन है आप लोगों के, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना सवाल बन सकता है, इसे बनेगा आगामी एग्जाम में साथियों। तो लगातार आप सीरीज में बना रहना। ये PDF प्राप्त करने के लिए RAITHAN बुक के नाम से हमारा टेलीग्राम है साथियों, वे टेलीग्राम को ज्वाइन करें, लगातार हमारे साथ बने रहें और यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी निशान दबा देना, क्योंकि इस क्लास का टाइम फिक्स नहीं है, रोज आप तक क्लास आएगी, लेकिन क्या टाइम आएगी आपको नोटिफिकेशन पता लगेगा, और नोटिफिकेशन तभी आएगा साथियों तो आपने घंटे निशान को दबा रखा है और सब्सक्राइब दबा रखा है। बाकी टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लें, अपडेट वहां मिलते रहेंगे, PDF वहां मिलती रहेगी। धन्यवाद साथियों, करंट पे भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आज इतना ही, thank you.